हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर an expertofgsallguru। और कल मुझे लगातार सारे बच्चे मैसेज कर रहे थे जिन्होंने BIHAR DAROGA का एग्जाम दिया था कि सर थोड़ा सा आप इस पर एक्सपेक्टेड कटऑफ बता दीजिए, चूँकि आप जो भी बताते हैं बिल्कुल सही होता है। तो खैर ऐसा नहीं है कि सही होता है, कुछ डेटा के आधार पर हम बताते हैं तभी जाकर वो चीज़ सही होती है। ऐसा नहीं कि हवा में तीर मारा और सही हो जाए, ठीक है। हमारे पास कुछ डेटा होती है, कुछ फैक्ट होती है, जिसके आधार पर मैं जो भी मैं सूचना देता हूँ वो आपको देखने को मिलता है। इसी आधार पर बहुत सारे बच्चे कल मुझे लगातार मैसेज कर रहे थे जो फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में एग्जाम देकर आए थे BIHAR DAROGA का, कि सर थोड़ा सा आप अपना कटऑफ बता दीजिए, क्योंकि आपके कटऑफ से जो होता है मुझे सेटिस्फैक्शन मिल जाएगा। बाकी और यूट्यूब चैनल पर जो बड़े बड़े यूट्यूब चैनल हैं उन पर जो है कटऑफ ऐसे बताया जा रहा है, वैसे बताया जा रहा है, थोड़ा सा डिमोटिवेट हो रहे हैं। आपका जो है एक सेटिस्फैक्शन कटऑफ मुझे देखने को मिलता है और काफ़ी मैं सेटिस्फाइड रहूँगा। तो काफ़ी चीज़ देखने के बाद मैंने फिर इस पर थोड़ा सा वर्क किया और देखा कि सबसे पहले मैंने इसका पेपर का एनालाइज किया। BIHAR DAROGA का पेपर जो है कल बेसिकली उसका पीडीएफ फॉर्मेट आप लोगों को मिला ही होगा। तो जब मैंने पेपर को देखा, जिन बच्चों ने भी एग्जाम दिया था, तो पेपर को देखने के आधार पर, चूँकि बहुत सारे बच्चे जो मैंने पीडीएफ के स्कैन पेपर मुझे मिले थे, आप लोगों को मिला ही होगा, उसके आधार पर जब मैंने पेपर को एनालाइज किया तो पेपर शिफ्ट वन की बात करते हैं या शिफ्ट टू की बात करते हैं। इसमें देखिए जैसा कि आप लोग थंबनेल देख रहे हैं उसके आधार पर बता रहा हूँ। हाँ, साथ ही साथ जो नए बच्चे चैनल को देख रहे हैं उनको बताना चाहता हूँ कि इस चैनल पर आपको बिहार सरकार के सही वैकेंसी के बारे में लेटेस्ट अपडेट बताया जाता है, साथ ही साथ उसके एग्जाम का कटऑफ भी बताया जाता है और पेपर का एनालिसिस भी किया जाता है। अब चूँकि BIHAR DAROGA का पेपर का एनालिसिस हम कैसे कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पेपर ही ले लिया जाता है। लेकिन हाँ, जिसका पेपर आपको दिया जाता है एग्जाम के बाद उसका हम एनालाइज जरूर करते हैं, जिसके बाद आपको एक एक्सपेक्टेड कटऑफ मिल जाता है। हालांकि इसमें भी आपको पेपर तो मिल ही गया था, शाम शाम तक आई थिंक सात बजे तक इसका स्कैन कॉपी आप लोग को मिल चुका था और हमें भी मिल चुका था। उसके आधार पर मैं एक रॉ डेटा बना देता हूँ, जैसा कि आप थंबनेल देख रहे हैं। सो वैसे बच्चे किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं बिहार सरकार की, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लें ताकि उनको सारा चीज़ यहाँ से मिलते रहे और उनको जो भी यहाँ पर सूचना दी जाएगी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही होती है और उनकी सफलता यहाँ सुनिश्चित हो सके। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना लंबा किए हुए। देखिए बात करते हैं यहाँ पर कैटेगरी की, तो कैटेगरी मैंने केवल चार पाँच लिखे हैं, इसमें मेल फीमेल का नहीं लिखा। सबसे पहले बात करते हैं जब मैंने पेपर को एनालिसिस किया तो पेपर को हम ईजी नहीं कह सकते हैं। सबसे पहली बात, पेपर को हम कह सकते हैं मॉडरेट टू हाई। अब मॉडरेट टू हाई का मतलब क्या था कि उसमें सौ क्वेश्चन थे, तो सौ में से अगर मैं जनरल कैंडिडेट की बात करता हूँ तो सौ में से जनरल कैंडिडेट पचास से पचपन क्वेश्चन सारे जनरल कैंडिडेट ने बनाए होंगे, ठीक है। और उसमें से दस से पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे जो करंट अफेयर्स, जो कि आपका मुख्य रूप से रिजल्ट को तय करेंगे। यानी अगर जनरल कैंडिडेट की मैं बात करता हूं तो कटअप जो है वो कम से कम जाने वाला है सत्तर से पचहत्तर के बीच में। जी हाँ दोस्तों, सुन के थोड़ा सा आप लोगों को लगेगा कि सर बहुत सारे चैनल वाले तो कह रहे हैं साठ से पैंसठ बना लिए, यानी एक सौ तीस नंबर में रिजल्ट आ जाएगा, वो बिल्कुल आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं। सत्तर से पचहत्तर के बीच में जिनका भी अटैम्प्ट रहा है, मतलब सेफ स्कोर हंड्रेड परसेंट पचहत्तर सही रहा है, तो उन बच्चों का रिजल्ट आ जाएगा। ये जनरल का है। फिर बात करते हैं ई डब्ल्यू एस का। तो ई डब्ल्यू एस का जो कटअप रहने वाला है वो पैंसठ से सत्तर के बीच में रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ई डब्ल्यू एस का पैंसठ से सत्तर। फिर से आप लोग गौर कीजिएगा, जनरल का कटअप सत्तर से पचहत्तर, ये हवा में बात नहीं हो रही है, जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा समझ में आ जाएगा। सत्तर से पचहत्तर आपका जनरल कटअप जाने वाला है, ई डब्ल्यू एस का जाने वाला है पैंसठ से सत्तर। ओ बी सी की बात करते हैं तो ओ बी सी का भी आपका नियर अबाउट अड़सठ से बहत्तर के बीच में, यानी ओ बी सी जो है वो उसका कटअप ई डब्ल्यू एस से ज़्यादा रहने वाला है, ठीक है। तो आपका अड़सठ से तिहत्तर के बीच में आपका रहने वाला है ओ बी सी का, ठीक है। फिर बात करते हैं एस सी एस टी का, तो एस सी एस टी का यहाँ पर आपको पचपन से साठ देखने को मिलेगा और एक्स सर्विसमैन का भी मुख्य रूप से आपको पचपन से साठ ही देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। सो वैसे बच्चे जो हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, अगर वो कटअप को समझ गए होंगे तो इस कटअप को लिख लीजिएगा और जिस दिन एग्जाम का रिजल्ट आएगा आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो पेपर आउट हुआ है, मतलब जो स्कैन एग्जाम के बाद, एग्जाम के पहले नहीं कह रहे हैं, ठीक है, तो जो भी आपको स्कैन कॉपी मिला हुआ है उस स्कैन कॉपी को आप लोग देख लीजिएगा कि उसका जो भी आंसर है आप लोग एक बार खुद से उसको लिख करके और चेकआउट कर लीजिएगा कि आपने क्या बनाया था और क्या सही था। अभी तक तो आपको याद होगा ही, एटलीस्ट एक दिन तक का पिछला याद तो आपको होगा ही कि आपने क्या सही बनाया क्या गलत बनाया है, लिख लीजिएगा। अगर आपका 75 प्लस या सेवेंटी सत्तर से पचहत्तर के बीच में सही है जनरल, तभी आप अपने रिजल्ट को मानिएगा, ऐसे आप लोग हवा मत बनिएगा, ठीक है। क्योंकि कुछ यूट्यूबर जो होते हैं वो व्यू के लिए आप लोग जानबूझ के कम बता देते हैं ताकि आप उनसे जुड़े रहें और उनकी छोटी छोटी बातों पर आप गौर करते रहिए। तो ऐसा अगर हमारे चैनल पर नहीं होता है, जो भी बताया जाता है टू बी फैक्ट बताया जाता है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर एक हम आप लोग को गलत होप दे देंगे तो फाइनली जो आपका रिजल्ट होगा वो एक गलत ही होगा, ठीक है। इसलिए आप लोग मुख्य रूप से जो मुझे देख रहे हैं, बताना चाहता हूँ कि कटअप जो है वो सेवेंटी सेवेंटी फाइव में जाएगा ही जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है छः लाख पैंसठ हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम को दिया था, उसमें से एट्टी फाइव परसेंट रहा था, यानी कुल मिलाकर कह सकते हैं साढ़े पाँच लाख बच्चों ने इस, इस एग्ज़ाम को दिया था। तो इतने बच्चे बारह सौ पचहत्तर पर देंगे तो कटअप तो हाई जाएगा ही जाएगा, ठीक है। इसलिए माइंड मेकअप कर लीजिएगा। अगर आपका इसके नियर अबाउट सही हो रहा है तो आप लोग मेंस में लगे रहिएगा। हाँ, मेंस के लिए भी मैं आप बहुत जल्द आप लोग के लिए फ्री यूट्यूब बैच लेकर आ रहा हूँ। सो वैसे बच्चे जिनका पीटी निकल चुका है या फिर निकलने के चांसेस है, इसके आधार पर जो मैं बताया है, सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर ले ताकि उनको फ्री मेंस का जो क्लास मिलते रहे, उसमें आपको कोई चार्जेस नहीं लगेगा, ठीक है दोस्तों। सो ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के लिए बना चैनल पर। Bye bye, take care, nice day, that's all, thank you, जय हिंद, जय भारत।